सुनार नदी पर बना 50 साल पुराना पुल हुआ जर्जर, टूटी पड़ी रेलिंग दे रही हादसे को दावत, रात में रहता है अंधेरा। हटा हटा बटियागढ़ मार्ग पर सुनार नदी के ऊपर बना हारट पुल जर्जर हो चला है। पाँच दशक पहले बने इस पुल से रोजाना हजारों लोग आवागमन करते हैं। पुल के बीचों बीच जगह जगह गड्ढे हो गए हैं, इससे होकर ओवरलोड वाहन भी गुजरते हैं, लेकिन जिम्मेदार अब भी अपनी गहरी नींद में सोए हुए हैं। पुल की मरम्मत की सुध अब तक किसी ने नहीं ली है। लोग डर डर कर पुल को पार करने को मजबूर हैं। अब सवाल यह भी उठ रहे हैं कि इस जर्जर पुल पर आवागमन कितना सुरक्षित है। बीते दिनों आई बाढ़ में पुल की रेलिंग जगह जगह से उखड़ गई है। रेलिंग क्षतिग्रस्त होने से हादसा का डर बना रहता है। पुल के ऊपर रेलिंग झुकी पड़ी है। जानकारी के मुताबिक करीब पाँच दशक पहले सुनार नदी के ऊपर बटियागढ़ रजपुरा मार्ग पर हारट पुल का निर्माण पीडब्ल्यूडी विभाग के द्वारा किया गया था। तभी से इसकी मरम्मत और उचित रखरखाव नहीं हुआ और पिछले कुछ सालों में भारी वाहन और यातायात के कारण यह जर्जर हो गया। इसके परिणाम स्वरूप सतह पर दरारें और सड़क पर बड़े बड़े गड्ढे हो गए हैं। बारिश के दिनों में बाढ़ आने से पुल डूब जाता है, जिससे इसकी रेलिंग क्षतिग्रस्त हो गई है और जगह जगह से उखड़ गई है। पुल से गुजर रहे बाइक सवार नीलेश बिदौलिया से पत्रिका संवाददाता ने चर्चा की तो उन्होंने कहा कि हैरानी की बात है कि पुल का निर्माण हुए 50 वर्षों से भी ज़्यादा समय बीत चुका है। इसकी निर्धारित आयु भी समाप्त हो गई है। साथ ही रेलिंग भी उखड़ गई है, जिससे वाहन चालकों को हमेशा खतरा बना रहता है, जिससे कभी भी कोई भी बड़ा हादसा हो सकता है। उन्होंने जिम्मेदार अधिकारियों से पुल मरम्मत और सुधार करने निवेदन किया है। पुल पर अंधेरा होने से रात के समय ज्यादा खतरा। पुल से गुजर रहे बाइक सवार जमुना यादव ने बताया, हम आए दिन अपने ग्राम सातपुर से हटा दूध लेकर जाते हैं, लौटते समय रात हो जाती है, इसी पुल से होकर गुजरते हैं। दशकों पुराने हो चुके इस पुल पर रात के समय हमेशा अंधेरा छाया रहता है। पुल की ऊंचाई कम होने के कारण बारिश के दिनों में यह डूब जाता है, जिससे आवागमन भी बंद हो जाता है। रेलिंग न होने के कारण पुल पर ओवरटेक के दौरान खतरा बना रहता है, क्योंकि वाहनों की चकाचौंध के कारण पुल के आजू बाजू का हिस्सा नजर नहीं आता। पुल से नदी में गिरने खतरा भी बना रहता है। ग्रामीणों ने पुल मरम्मत करने की उठाई मांग। हारट के ग्रामीणों ने कई बार संबंधित अधिकारियों से पुल मरम्मत करने की मांग उठाई है। उनका कहना है कि पुल की सड़क के बीचों बीच बड़े बड़े गड्ढे हो गए हैं, जिससे कभी भी कोई भी हा, बड़ा हादसा हो सकता है। ओवरलोड वाहनों की गुजरने से पुल में कंपन भी होता है। बारिश के दिनों में बाढ़ आने से डूब जाता है पुल। सुनार नदी के ऊपर बने हारट पुल की ऊंचाई ज्यादा न होने से भारी बारिश में बाढ़ के हालात बनते ही यह डूब जाता है। पुल के ऊपर पानी आने से आवागमन भी प्रभावित होता है और कई गांव का संपर्क भी टूट जाता है। कई बार लोग अपनी जान जोखिम में डालकर पुल को पार करते हुए भी देखे गए हैं। ग्रामीणों के द्वारा नया पुल बनाने की मांग भी की गई है, जिससे बारिश के दिनों में होने वाली परेशानी से उन्हें निजात मिल सके।
वहीं एमपीआरडीसी के अधिकारी महेंद्र पटेल से चर्चा की तो उन्होंने बताया, पुल की मरम्मत के लिए टेंडर हो गया है। दिलीप बिल्डकॉन कंपनी को यह टेंडर मिला है। हम जल्द ही पुल मरम्मत के लिए आदेश देकर कार्य शुरू कराएंगे। वहीं इस संबंध में हमने हटा एसडीएम राकेश मरकाम से बात की तो उन्होंने कहा कि संबंधित विभाग को हटा में दो माह पहले आई बाढ़ के समय ही पत्राचार के माध्यम से सूचित किया था, लेकिन अब तक मरम्मत का कार्य शुरू नहीं हुआ है। दोबारा मेरे द्वारा संबंधित विभाग को पत्र भेजकर जल्द से जल्द कार्य करने के निर्देश दिए जाएंगे।
पर बरसात के कारण पुल की ग्रिल टूट गई। आए दिन हम भी यहाँ से निकलते हैं, यहाँ से ट्रक निकलते बहुत तेज गति से, और आए दिन हो सकता कोई ना कोई घटना यहाँ पर घट जाए, इसलिए प्रशासन से निवेदन है इसको शीघ्र शीघ्र सुधार करवाएं।
क्या नाम आपका?
पंकज बिदौलिया।
करीब एक माह से बाढ़ के कारण ये पुल क्षतिग्रस्त है, इसकी ग्रिल टूटी पड़ी हुई है। ना प्रशासन ध्यान दे रहा है, ना ही ये टोल डीबीएल जो भी कंपनी का कंस्ट्रक्शन था और इसके अंदर ये देख रेख है ना वो ध्यान दे रहे हैं।
हेलो। जी।
तो इसलिए निवेदन है हमारा जो जवाबदार लोग हैं, प्रशासन में बैठे जो लोग हैं कि कृपया करके इसकी मरम्मत करवाने की कृपा करें ताकि कोई अप्रिय घटना होने से बचा जा सके।
जी।
क्या नाम आपका?
नीलेश बिदौलिया।
रुद्राणी मशीनरी कृषि कार्य की आधुनिक मशीनें व कृषि कार्य रिपर मशीन पाँच H P Greaves diesel engine के साथ सभी प्रकार की फसल कटने में सक्षम, एक वर्ष की वारंटी व उचित दाम पर प्राप्त करें। मोबाइल नंबर नाइन शून्य शून्य नाइन शून्य शून्य सिक्स शून्य सेवन टू। पता खचना नाका हटा, जिला दमोह। धन्यवाद। खबर हटा के चैनल को सब्सक्राइब, लाइक और कमेंट शेयर करें। घंटी वाले बटन को जरूर दबाएं। अपने क्षेत्र से जुड़ी ताज़ा खबरों के लिए हमारे चैनल के साथ बने रहें। खबर हटा की दीपक पटेल, मोबाइल नंबर एट सिक्स शून्य two one seven nine seven one two. आप सभी का धन्यवाद।